Hey guys, this is Raghu here. आज हम लोग Aircraft welding के बारे में पढ़ेंगे। uh, ये चैप्टर वो ये चैप्टर जो है दो हिस्सों में रहेगा। Gas welding and arc welding one topic रहेगा एंड सेकंड टॉपिक जो है इलेक्ट्रिक रेसिस्टेंस वेल्डिंग करके दूसरा एक टॉपिक रहेगा। तो बेसिकली ये चैप्टर में, ये टॉपिक में हम लोग टाइप्स ऑफ वेल्डिंग के बारे में पढ़ेंगे। सो, हम लोग वेल्डिंग ये कॉन्सेप्ट जो है ऑलमोस्ट थाउजेंड्स ऑफ ईयर्स से अभी हम लोग ये वेल्डिंग का कंसेप्ट यूज़ करते आ रहे हैं। It has been use since bond bronze age. Bronze age से नॉर्मली हम लोग यूज़ करते आ रहे हैं, बट रिसेंटली जो है तो उसमें थोड़ा मॉडिफिकेशन किया गया, that is arc welding and resistance welding are the recent inventions. But as far as gas welding ये टर्म जो है नॉर्मली हम लोग हम लोग हज़ारों साल से यूज़ करते आ रहे हैं। सो, जब पहला एयरक्राफ्ट कमर्शियल एयरक्राफ्ट बना गया था तो नॉर्मली हम लोग ने आ, क्या वेल्ड किया था, वेल्डेड स्टील ट्यूब्स हम लोग ने यूज़ किया था। तो वेल्डिंग का अपने आप में एविएशन सेक्टर में बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंस है। सो नेक्स्ट आता है जब हम लोग लाइटर मेटल जैसे हम लोग एल्यूमिनियम हो गया, मैग्नीशियम हो गया, टाइटेनियम हो गया, ये जो मेटल जो होता है स्पेशल टाइटेनियम जो डिफ़िकल्ट होता है एक वेल्डिंग करने के लिए, but with techno with technology and all नए नए इन्वेंशंस हुए जिससे हम लोग ये सब मेटल को वेल्डिंग करना आसान हो गया and we started you we started using it in abundance. बहुत ज़्यादा मात्रा में हम लोग यूज़ करने लगे सर्टन टाइप ऑफ वेल्डिंग। बहुत सारे टाइप के वेल्डिंग जो है आ, हम लोग एविएशन सेक्टर में यूज़ नहीं करते, but certain type of welding जो है अच्छे खासे मात्रा में यूज़ करना शुरू किया हम लोग ने। तो ये चैप्टर में बेसिकली हम लोग बेसिक इन्फॉर्मेशन दिया जाएगा जिससे आप वेल्डिंग इनिशिएट कर सकते हो, प्रोसेस कर सकते हैं, इसके बारे में ही दिया गया है। एंड नेक्स्ट uh, आता है आप व्हेन आई से वेल्डिंग, वेल्डिंग का मतलब क्या होता है? Process that joins the metal by melting और हैमरिंग द प्रोसेस वर्क पीस। मतलब एक मेटल को, दो मेटल पीस को लीजिएगा एंड अगर जो वो जंक्शन पॉइंट को, अगर आप वो जंक्शन पॉइंट को जहाँ पे दो मेटल मिलते हैं वो जंक्शन पॉइंट को मेल्ट डाउन करते हो तो जो जंक्शन पॉइंट में अगर मेल्ट करोगे तो दोनों का मोल्टन मेटल जो है एक दूसरे के अंदर मिक्स हो जाएगा। व्हेन दे गेट हार्डन वो एक सिंगल बॉडी में कन्वर्ट हो जाएगा। तो ये बेसिक कंसेप्ट कंसेप्ट जो है नॉर्मली हम लोग वेल्डिंग में यूज़ करते हैं। तो how are you going to define it? The process that joins the metal by melting और hammering the work piece until they are united together. जब तक वो यूनाइट नहीं होते, से सिंगल मेटल में कन्वर्ट नहीं होते, तब तक आप मेल्टिंग और हैमरिंग करते जाओगे।
नेक्स्ट आता है, जब भी आप welding करते हो तो नॉर्मली आपको ज़्यादा डिफ़िकल्ट नहीं होता है। आपको बेसिक को मैकेनिकल स्किल होना चाहिए, डेक्सटेरिटी होना चाहिए, प्रैक्टिस होना चाहिए, तो आराम से आप वेल्डिंग कर सकते हैं। तो वेल्डिंग जो होता है तीन टाइप के होते हैं, बाय एंड लार्ज दो टाइप के, इन रियल दो टाइप के, इधर तीन बताए, लेकिन बाय एंड लार्ज दो टाइप के, Gas welding और electric welding. Electric welding is further divided into arc welding and resistance welding. तो उन्होंने बना नाम तीन दिया, गैस Gas welding है, इलेक्ट्रिक Arc welding है, इलेक्ट्रिक रेसिस्टेंस welding होता है। तो तीन इन टाइप के रेसिस्टेंस welding जो है नॉर्मली हम लोग यूज़ करते हैं। तो तीनों यूज़ किया जाता है, अलग अलग सिचुएशन में हम लोग यूज़ करते हैं। तो सब इनमें से सबसे ओल्डेस्ट टेक्निक अगर पूछोगे तो gas welding is the oldest technique, जिसे हम लोग अच्छे खासे समय से, जैसे आपको बताया गया था ब्रॉन्ज एज से नॉर्मली हम लोग यूज़ करते आ रहे हैं। तो इन सब में तो है थोड़ा सा कम से कौन सा प्रिंसिपल जो है, वर्किंग प्रिंसिपल जो है थोड़ा सा डिफरेंट है, बट ओवरऑल एंड प्रोडक्ट जो वेल्डिंग का डेफिनेशन जो है सब सेटिस्फाई करते हैं। That is melt down करना, जंक्शन पॉइंट का मेल्ट डाउन करना, हैमरिंग करना, तब तक प्रोसेस को कंटिन्यूसली करते रहना जब तक दोनों मेटल एक सिंगल मेटल में कन्वर्ट नहीं होते। वो वो बेसिक कंसेप्चुअलिटी सेम है, बट मेल्टिंग का तरीका आप आग डेवलप, इलेक्ट्रिक का आग डेवलप करके आप मेटल को मेल्ट कर रहे हैं, रेसिस्टेंस से मेल्ट कर रहे हैं या गैस से मेल्ट कर रहे हैं, उसके हिसाब से तीन हिस्से में डिवाइड किया गया है। That is gas welding, electric arc welding और इलेक्ट्रिक रेसिस्टेंस welding. तो रिसेंटली नए welding मेथड भी डेवलप किया गया है जो स्पेशली एविएशन सेक्टर के लिए ही बनाया गया है, वैसे मेथड्स भी हैं। तो अभी टाइप्स ऑफ welding के साथ स्टार्ट करते हैं। टाइप्स ऑफ welding, तो टाइप्स ऑफ welding में पहला वेल्डिंग है Gas welding. Gas welding में क्या किया जाता है, आप आ, दो मेटल को एक साथ लेके आओ, नज़दीक लेके आओगे एंड जंक्शन पॉइंट का मेल्ट करोगे, as I told you earlier. इस केस में जो है फ्लेम्स यूज़ किया जाता है, लिटरली आग को यूज़ किया जाता है दो मेटल पॉइंट के जंक्शन को मेल्ट डाउन करने के लिए। इस केस में वन ऑफ द बेस्ट, अभी इस केस में one of the best example is oxy acetylene welding. Oxy acetylene welding जो है जिससे आप Gas welding कर सकते हो, फ्लेम प्रोड्यूस कर सकते हो। Gas welding के लिए इतना याद रखना कि आप इसमें दो टाइप के गैसेस यूज़ करोगे। आप दो टाइप के गैसेस, एक फ्यूल रहेगा, दूसरा ऑक्सीडाइजर रहेगा। One would be acting as a fuel, in this case acetylene is acting as a fuel and oxygen will obviously act as a oxidizer.
एंड ये दोनों के मिलने से मैक्सिमम टेम्परेचर घटाया भी जा सकता है by varying the percentage of oxygen and fuel but we can uh, increase the flame temperature and decrease the flame temperature but maximum attainable temperature एक रहता है जिसके बियॉन्ड आप टेम्परेचर को रेज नहीं कर सकते। In case of oxy acetylene welding आप टेम्परेचर जो है 6300 डिग्री फ़ारेनहाइट तक टेम्परेचर को रेज कर सकते हो। एंड सिमिलरली अगर आप ऑक्सी हाइड्रोजन वेल्डिंग यूज़ करते हो इंस्टेड ऑफ एसिटलीन आप 4000 डिग्री फ़ारेनहाइट तक आप टेम्परेचर को रेस किया जा सकता है। हाइड्रोजन जो है टिपिकली हम लोग एल्यूमिनियम वेल्डिंग के लिए यूज़ कर सकते हैं, अंडर वाटर वेल्डिंग के लिए यूज़ किया जा सकता है। तो ये तुम लोग को थोड़ा सा याद रखना। नेक्स्ट आता है हम लोग Gas welding जो है, हम लोग बहुत सबसे पहले कोई वेल्डिंग यूज़ किया गया था अपने एयरक्राफ्ट के ऊपर, तो ऑब्वियसली Gas welding था। एंड 1950 से हम लोग यूज़ करते आ रहे हैं। 1950 से पहले या उसके बीच में नॉर्मल हम लोग आ, आ, जो शीट मेटल का थिकनेस, जो Gas welding को यूज़ करने का एक कंडीशन था, थ्री बाई सिक्सटीन इंच का थिकनेस होना चाहिए। उससे कम थिकनेस का अगर वो उतना या उससे कम थिकनेस का कोई शीट मेटल है, इन that case हम लोग Gas welding हम लोग यूज़ करते थे। आ, ये वेरी पॉपुलर है एंड एक प्रूवन मेथड है रिपेयर करने के लिए, इसलिए आज भी हम लोग Gas welding यूज़ करते हैं। तो नेक्स्ट आता है Gas welding में वेरियस टाइप से इक्विपमेंट्स की ज़रूरत रहती है, वेरियस टाइप से इक्विपमेंट्स की ज़रूरत रहती है। तो करीब नाइन टाइप के इक्विपमेंट्स के बारे में बताया गया है। That is दो सिलेंडर्स की ज़रूरत रहेगी। दो सिलेंडर्स में कोई एक सिलेंडर में एसिटिलीन रहेगा, दूसरे सिलेंडर में ऑक्सीजन रहेगा। एंड नेक्स्ट आता है, अगर आपको सिलेंडर्स के अंदर प्रेशर रेगुलेट करना पड़ता है तो उसके लिए हर एक, हर ऑक्सी एसिटिलीन और ऑक्सीजन के केस में, दोनों के केस में तो रेगुलेटर रहेगा, pressure pressure regulator and pressure gauges normally हम लोग सिलेंडर के ऊपर रहता है। तो सिमिलरली प्रेशर गेज के साथ क्या कनेक्ट रहेगा, होसेस कनेक्ट रहते हैं। होसेस जो जो है आप ऐसा नहीं है कि आप कोई भी होस यूज़ कर सकते हैं, सर्टेन मटीरियल का बना हुआ रहेगा। ये एज एंड when हम लोग वीडियोस नए नए बनाते रहेंगे, आपको कौन सा टाइप का होस यूज़ करना बताऊंगा। लेकिन बेसिकली तुम लोग याद रखना है कि ईजिली पहचानने के लिए एसिटिलीन के केस में, फ्यूल के केस में रेड कलर का होस यूज़ करोगे, ऑक्सीजन के केस में ग्रीन कलर का होस यूज़ करोगे। अगर आप ऑक्सीजन सिलेंडर यूज़ कर रहे हैं उसके साथ रेड कलर का होस रहेगा, ऑक्सीजन ऑक्सीजन एसिटिलीन के केस में, फ्यूल के केस में रेड कलर का होस रहेगा एंड ऑक्सीजन के केस में ग्रीन कलर का होस रहेगा। ये तुम लोग को थोड़ा सा याद रखना है।
नेक्स्ट आता है तो होस जो होता है टॉर्च के साथ कनेक्ट वेल्डिंग टॉर्च के साथ कनेक्ट रहता है। उसके अंदर जो है आप फ्यूल और एयर का मिक्सचर फ्यूल और ऑक्सीजन जब मैं एयर बोलता हूँ talking about oxygen fuel oxygen का मिक्सचर जो होता है वेल्डिंग टॉर्च के अंदर होगा। एंड ये एक सर्टन जंक्शन बॉक्स जैसे काम करता है। एंड इसी के अंदर से गैस बाहर निकलेंगे। आप जब फ्लेम बाहर निकलता है, फ्लेम जो होता है लिटरली उसके अंदर से इंफ्रारेड लाइट या दुनिया भर के रेडिएशंस बाहर निकलते हैं फ्लेम के साथ। सो आपको एंड जो चिंगारी निकलती है आपकी आँखों में जा सकता है which can be very harmful so एक स्पेशल टाइप के लेंस वाला गॉगल्स मिलता है तो वेल्डिंग गॉगल्स बोला जाता है, वो भी आपके पास अवेलेबल होना चाहिए। एंड फ्यूल और एयर को मिक्सचर करने के मिक्स करने के बाद एंड आपको फ्लेम क्रिएट करना है। स्पार्क के बिना क्रिएट नहीं होगा, उसके लिए आपको एक igniter flint lighter spark lighter ये सब आपको ज़रूरत पड़ती है। तो आपको एक लाइटर की भी ज़रूरत है। नेक्स्ट आता है आपको वेरियस टाइप्स ऑफ़ वाल्व्स भी सिलेंडर के ऊपर लगे हुए रहते हैं, टैंक वाल्व्स लगे हुए रहते हैं। तो आपको उसको मूव करने के, रोटेट करने के लिए स्पेशल रेंचेस की ज़रूरत है। स्पेशल रेंच भी आपके पास होना चाहिए। हो सकता है कि फ्लेम जो है हद से ज़्यादा लग जाए या आसपास का पार्ट जो है उसमें आग लग जाए तो इसके लिए आपके पास फायर एक्सटिंग्विशर भी रेडीमेड अवेलेबल होना चाहिए। एंड सिलेंडर जो है छोटे छोटे सिलेंडर्स नहीं रहते हैं, बल्कि सिलेंडर्स होते हैं। तो आपके पास कार्ट भी अवेलेबल होना चाहिए ताकि सिलेंडर को पॉइंट ए से लेकर पॉइंट बी तक हम लोग इजीली मूव कर सकें। तो this is a whole concept. दो सिलेंडर्स हो गए, सिमिलर प्रेशर रेगुलेटर्स इधर हैं। एंड ऑक्सीजन से जो है नॉर्मल हम लोग ये ऑक्सीजन से ग्रीन कलर का होस रहेगा। एंड छोटा वाला जो सिलेंडर रहता है टिपिकल फ्यूल के लिए रहता है। एंड इसके अंदर जो है रेड कलर का होस लगा हुआ है। एंड में टॉर्च दोनों एक ही एक ही एंड में जाके अटैच किए जाते हैं विच जो जो ये जो है इधर ये द टॉर्च है। And this is a cart जहाँ पे दो सिलेंडर्स को रखा गया है। तो ये तुम लोग को याद रखना है। एंड नेक्स्ट आता है electric arc welding. Electric arc welding जो है एक्सटेंसिवली एविएशन सेक्टर में यूज़ किया जाता है। एंड इलेक्ट्रिक Arc welding में अलग अलग टाइप के होते हैं। Basically four types of electric arc welding होते हैं। तो पहला आता है आपका S M A W that is shielded metal arc welding. इसका दूसरा नाम स्टिक वेल्डिंग भी है, स्टिक वेल्डिंग भी बोला जाता है। And shielded metal arc welding is one ये वन ऑफ़ द नेम, दोनों एक ही के लिए यूज़ किए जाते हैं। एंड uh, इस केस में आपको क्या ज़रूरत रहती है, आपको एक मेटल वायर चाहिए जो मेटल वायर चाहिए रहता है, मेटल वायर एक स्टिक चाहिए रहता है, एज अ नेम सजेस्ट एक स्टिक चाहिए रहता है जिसको फिलर रॉड बोला जाता है। और ये फिलर रॉड के ऊपर जो है फ्लक्स का कोटिंग लगा हुआ रहेगा। एंड फिलर रॉड जो किसके साथ कनेक्ट रहेगा, it would be clamp to a electrode holder. And electrode holder किसके साथ कनेक्ट रहता है, टिपिकली केबल्स, इलेक्ट्रिकल केबल्स के साथ कनेक्ट रहेगा। जो इलेक्ट्रिकल केबल किसके साथ कनेक्ट है, low voltage high current power source के साथ कनेक्ट रहता है। या आप अल्टरनेटिंग करंट या डायरेक्ट करंट दोनों यूज़ कर सकते हो। आप alternating current and direct current दोनों यूज़ कर सकते हो in case of shielded metal arc welding. Shielded metal arc welding के लिए आप alternating current and direct current दोनों यूज़ कर सकते हैं। Low voltage high current use करना है। एंड ये पूरे मेथड से आप 10,000 डिग्री फ़ारेनहाइट तक टेम्परेचर रेज कर सकते हो। इसका बेसिक नाम स्टिक वेल्डिंग है। स्टिक वेल्डिंग इसलिए बोलते हैं why, because you use separate filler rod. Filler rod जो होता है फ्लक्स के साथ कोटिंग किया हुआ रहता है उसको। एंड ये ये किसके साथ कनेक्ट रहेगा, it would be clamp to electrode holder. Electrode holder जो है इलेक्ट्रिक केबल के साथ कनेक्ट रहेगा, which would be उसके अंदर से low voltage high current pass होता हुआ रहेगा। एंड जो करंट जो है अल्टरनेटिंग करंट हो सकता है, डायरेक्ट करंट हो सकता है। मैं वापस बोला, इसलिए आपको थोड़ा ध्यान से याद रखना है। तो 10,000 डिग्री टेम्परेचर तक नॉर्मली हम लोग इससे भी यील्ड कर सकते हैं, टेम्परेचर बढ़ा सकते हैं। नेक्स्ट आता है जब भी आप ये this is a this is a diametrical view, this is a power source. ये केबल है, केबल जाके इलेक्ट्रोड होल्डर के पास गया, electro this is a electrode जिसको ऊपर फ्लक्स का कोटिंग है। एंड और एक पावर सोर्स जाके नॉर्मली हम लोग क्लैम्प्स के साथ कनेक्ट रहेगा। ये this is a sheet metal जिसको मैं वेल्ड करने वाला हूँ। एंड जब आप इलेक्ट्रोड को जॉब के कांटेक्ट में लाते हो तो सर्किट कंप्लीट होगा। सर्किट कंप्लीट हो जाएगा तो current would be start moving, current जब मूव होना शुरू करेगा। एंड जब आप सर्टेन डिस्टेंस में, मैं थोड़ी देर में बताऊंगा, सर्टेन डिस्टेंस में आप इलेक्ट्रोड को प्लेस करोगे, टिपिकल वन बाय फोर मैं बता देता हूँ, one by four in distance में रखोगे इलेक्ट्रोड को तो इधर जो है स्पार्क जनरेट होगा, जिसे हम लोग आर्क भी बोलते हैं। एंड दस ये लोकलाइज मेल्टडाउन होगा and metal would be joining. So तो वन बाय फोर डिस्टेंस का मैंने बोला, the air gap रखना चाहिए ताकि इसमें स्पार्क या आर्क जनरेट हो। एंड हम लोग फ्लक्स का कोटिंग इलेक्ट्रोड के ऊपर हंड्रेड परसेंट होना चाहिए। फ्लक्स का कोटिंग क्यों किया जाता है? बिकॉज जब आप आग जनरेट होता है, ऑब्वियसली मेटल रॉड जो है, द मेटल रॉड जो है, फिलर रॉड जो है, वो भी मेल्ट होना शुरू करेगा। एंड जब वो मेल्ट होगा ऑब्वियसली फ्लक्स भी मेल्ट होगा। फ्लक्स का बेसिकली जब जलता है तो वो इनर्ट गैसेस रिलीज करता है।
फ्लक्स जो जब जब जलता है तो इनर्ट गैसेस रिलीज़ करेगा। एंड ये इनर्ट गैसेस जो होता है इनर्ट गैसेस जो है it will surround the puddle the molten puddle जो फॉर्म हो रहा है मेटल मेल्ट होने की वजह से, उसको सराउंड करेगा एंड ऑक्सीजन को वो पडल के नज़दीक आने से रोकेगा। जब ऑक्सीजन जो है मोल्टन पडल के नीचे नज़दीक नहीं आएगा तो वो ऑक्सीडाइज नहीं होगा, वो मेटल को ऑक्सीडेशन से हम लोग बचा सकते हैं। ऑक्सीडेशन होने से बचाओगे तो ऑब्वियसली कोरोजन से बचा रहे हो आप। कोरोजन से बचा तो जो वो मेटल जो है ज़्यादा समय के लिए सेफ़ रहेगा। टिपिकली अगर फ्यूजलाज के केस में अगर आप four one three zero steel use कर रहे हो फ्यूजलाज बनाने के लिए फ्यूजलाज के स्ट्रक्चर्स बनाने के लिए आप यूज़ कर रहे हो तो एस एम ए डब्ल्यू आप यूज़ कर सकते हैं। ऐसे में कौन सा स्टील बनाने के लिए यूज़ करते हैं? Four one three zero steel के लिए नॉर्मली हम लोग शील्डेड मेटल Arc welding हम लोग यूज़ कर सकते हैं। ये मेटल एक बार आपने वेल्ड कर दिया, उसके बाद आपको हीट ट्रीट करना पड़ेगा। Because various types of stress को अंदर जो स्ट्रेस अंदर रहेगा तो स्ट्रेस को रिलीव करने के लिए हार्डनेस को थोड़ा कम करने के लिए नॉर्मली हमें आपको हीट ट्रीट करना पड़ेगा। एक बार वेल्डिंग हो गया, आप it would be followed by the heat treatment and this is a machine जिस जो जैसे हम लोग एस एम ए डब्ल्यू दिखाई देता है। This is a electrode holder this is a electrode this is a electrode holder and ये जॉब के साथ कनेक्ट रहेगा। एंड हम लोग welding हम लोग इससे किया जा सकता है। We can increase the current जब वो वो सब हम लोग वेरी कर सकते हैं ये with the help of this controls next आता है G M A W G M A W का फुल फॉर्म होता है gas metal arc welding gas metal arc welding का दूसरा नाम है metal inert gas welding as a name suggest इसके अंदर एक मेटल यूज़ किया जाएगा। इनर्ट गैस सेपरेटली यूज़ करोगे आप। In this case flux use नहीं करते। फ्लक्स का कोई कोटिंग नहीं होता है। इसे एक मेटल यूज़ करोगे एंड इनर्ट गैस यूज़ करोगे। एंड uh, जब मैं बोलता हूँ इनर्ट गैस हम लोग अलग से instead of coating the metal ये मेटल को फ्लक्स को कोटिंग करने के बदले नॉर्मली हम लोग क्या यूज़ करेंगे? आर्गन एंड हीलियम या carbon dioxide argon helium and carbon dioxide का अलग सा सिलेंडर में रहेगा। एंड हम लोग as and when we are welding ये argon helium and carbon dioxide को डायरेक्ट सप्लाई देते रहेंगे। इस तरह द सेम कंसेप्ट ऑक्सीजन को नॉर्मली हम लोग पडल से मोटर मेट पडल से दूर रखने के लिए हम लोग ये तीन गैसेस को सेपरेटली यूज़ करेंगे। हम लोग फ्लक्स को नहीं जलाएँगे argon helium and carbon dioxide को डायरेक्टली सिस्टम के अंदर सप्लाई करते रहेंगे।
एंड पावर सप्लाई जो है ये इसके अंदर भी सर्किट कंप्लीट होना चाहिए। जैसे Gas welding में सर्किट कंप्लीट किया गया था, इसके अंदर भी हम लोग सर्किट को कंप्लीट करेंगे। तो this is how it happens. तो नॉर्मली हम लोग this is एक नोज़ल रहेगा जिसके अंदर से मेटल जाता हुआ रहेगा। एंड जॉब के नज़दीक लेके आओगे, जब जॉब के नज़दीक लेके आओगे बाजू में से जो है इनर्ट गैसेस बाहर निकलता रहेगा। And this is a metal which is uncoated one. And temperature raise होने की वजह से ये मेटल जो है, ये filler rod, the metal is nothing but a filler rod. And ये मेटल जो है पडल जो है बूंद बूंद करके ड्रॉप बाय ड्रॉप जो है गिरता रहेगा एंड ये पूरा गैप फिल करेगा। एंड ये गैस, ये जो इनर्ट गैस जो है ऑक्सीजन को अंदर आने से रोकेगा। This is how it happens. आपको थोड़ा सा याद रखना पड़ेगा। नेक्स्ट आता है आपका this is whole diametrical view. ये जो जब आपको नोजल मैंने बता रहा था, ये this is how it looks like. And इसको जब ट्रिगर दबाओगे तो यह the electric supply is happening, ये इलेक्ट्रिक सप्लाई है, सर्किट कंप्लीट हो गया है। This is gas that is का हीलियम हो सकता है, आर्गन हो सकता है या कार्बन डाइऑक्साइड हो सकता है। इसका सप्लाई जो है नॉर्मली हम लोग डायरेक्ट सप्लाई दे रहे हैं। And this is a metal, जो फिलर रॉड जो है ये जो है छोटा नहीं रहता है। हम लोग इसलिए बोला जाता है कि जो जी एम ए डब्ल्यू जो जी एम ए डब्ल्यू या M I G metal inert gas welding जो है, ये जो है हम लोग बल्क में अगर प्रोडक्शन करना चाहते हो, वेल्डिंग करना चाहते हो तो टिपिकल हम लोग यूज़ करते because there is a reel over here. इसके ऊपर मेटल का पूरा मोल्डर में ये अपना फिलर रॉड का पूरा रील रहता है एंड हम लोग इसको डायरेक्ट इसके साथ कनेक्ट करेंगे। As and when you press it ये आगे बढ़ते जाएगा एंड वेल्डिंग होता जाएगा। तो इस तरह हम लोग वेल्डिंग कर सकते हैं। आपको ये इसके याद रखना, थोड़ा सा याद रखना, इसके अंदर भी low voltage high current use किया जाता है। एंड हम लोग लार्ज वॉल्यूम मैन्युफैक्चरिंग के लिए प्रोडक्शन के नॉर्मली हम इसे यूज़ करते हैं। रिपेयर वर्क के लिए इसे यूज़ नहीं किया जाता because quality पता करने के लिए बॉडी को डिस्ट्रॉय कर, डिस्ट्रक्टिव टेस्ट करना ज़रूरी होता है। तो टिपिकली हम लोग रिपेयरिंग के लिए यूज़ नहीं करते। अगर कोई पार्ट को मैन्युफैक्चर करना चाहते हो तो आप एस एम ए डब्ल्यू यूज़ किया जा सकता है, S M A W, G M A W, G M A W जो है हम लोग यूज़ कर सकते हैं। G M A W that is gas metal arc welding. G M A W का मतलब गैस मेटल Arc welding, उसका दूसरा नाम metal inert gas welding. Next comes this tungsten arc welding होता है। टंगस्टन Arc welding या टी आई जी का दूसरा नाम होता है जी टी ए डब्ल्यू, जिसका फुल फॉर्म है gas tungsten arc welding. And T I G जैसे मैंने बताया टी आई जी होती है, इसका दूसरा नाम टी आई जी है और एक नाम भी है heli arc, heli arc heli weld. Heli arc heli weld जो है टर्म जो है इनर्ट गैस हीलियम से निकाला गया है। तो एज अ नेम सजेस्ट इसके अंदर जो है आप कोटिंग करने के लिए नॉर्मली हम लोग या ऑक्सीजन से बचाने के लिए हीलियम गैस यूज़ किया जाता है। एंड इस केस में इलेक्ट्रोड जो है कंज्यूम नहीं होता। In case of S M A W and G M A W इसके अंदर दोनों के अंदर जो फिलर रॉड जो है आप filler rod is also an electrode. आपने नोटिस किया होगा होगा कि filler rod is also an electrode, but in this case filler rod जो है हम लोग सेपरेटली अलग से फीड करेंगे एंड इलेक्ट्रोड जो होता है वो मेल्ट नहीं होता। तो आप इधर इससे टेम्परे और एक मैं पिक्टोरियल व्यू थोड़ी देर में बताऊंगा, लेकिन आपको इतना याद रखना है इलेक्ट्रोड जो है टिपिकली टंगस्टन रॉड का बनता है। In case of G M A W and S M A W जो फिलर रॉड का मटेरियल जो है बदलता रहता है। आप क्या एल्यूमिनियम को मेल्ट कर रहे हैं, स्टील को वेल्ड कर रहे हैं या कोई और मेटल या क्या कौन सा कोई और मेटल को वेल्ड कर रहे हैं, बे मैग्नीशियम को वेल्ड कर रहे हैं या कोई और, उसके हिसाब से फिलर रॉड का मटेरियल चेंज होता रहेगा या आपका इलेक्ट्रो क्या इलेक्ट्रोड का मटेरियल चेंज होता रहेगा। But in this case filler rod का मटेरियल तो चेंज होगा based upon steel, aluminium, titanium या कोई और मटेरियल है उसके हिसाब से तो बदलेगा, बट आपका इलेक्ट्रोड जो है टंगस्टन का ही बना हुआ रहेगा। एंड टी आई जी से आप टेम्परेचर जो है 5400 डिग्री फ़ारेनहाइट तक टेम्परेचर अटेन कर सकते हो। टी आई जी से आप टेम्परेचर 5400 डिग्री फ़ारेनहाइट तक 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 टेम्परेचर आप अटेन कर सकते हो। इसके अंदर इलेक्ट्रोड जो है नॉन कंज्यूमेबल है एंड आप फिलर रॉड को सेपरेटली यूज़ करोगे थोड़ी देर पहले जैसे मैंने बताया था। एंड इनर्ट गैस के केस में आर्गन और हीलियम दोनों यूज़ किया जाते हैं। इनर्ट गैस के केस इनर्ट गैस के केस में आर्गन और हीलियम दोनों में से कोई भी आप यूज़ कर सकते हैं। This is a pictorial view, this is a tungsten, this is a tungsten. इधर से बाजू में से इनर्ट गैसेस निकल रहे हैं and this is a filler rod separately feed किया जा रहा है। एंड uh, ये ऑक्सीजन, ये गैसेस जो है ऑक्सीजन को अंदर आने से रोकेगा एंड आग जनरेट हुआ एंड the melting होगा। ये मेटल जो है और फिलर रॉड जो है मेल्ट होता रहेगा एंड गैप फिल करता रहेगा। सो, uh, इस केस में आपको तुम लोगों को याद रखना है कि आप कब कौन सा वाला यूज़ करोगे। डीसी करंट यूज़ कर रहे हैं तो आप स्टील को, स्टेनलेस स्टील को एंड टाइटेनियम को वेल्ड करने के लिए यूज़ करते हैं। अगर आप एसी करंट कर रहे हैं तो आप एल्यूमिनियम और मैग्नीशियम को वेल्ड करने के लिए यूज़ कर सकते हैं। एसी करंट कब यूज़ करो, एसी करंट कब यूज़ करोगे? एल्यूमिनियम मैग्नीशियम के लिए। डीसी करंट कब यूज़ करोगे? Mild steel and titanium, mild steel, stainless steel and titanium, ये तीन मटेरियल को आप वेल्ड करने के लिए नॉर्मली हम लोग डीसी करंट यूज़ कर सकते हैं। एंड याद रखना वर्क पीस पॉजिटिव होना चाहिए, टॉर्च जो है नेगेटिव होना चाहिए। When I say workpiece, I'm talking about this. This is a workpiece. This is a workpiece. ये पॉजिटिव होना चाहिए, ये नेगेटिव होना चाहिए।
क्या बोला? Work piece should be positive and torch should be negative. ये तुम लोग तुम लोगों को थोड़ा सा ध्यान देना है। And this is pictorial view. आप इस केस में टंगस्टन जो है, इसके अलावा आप अलग, ये टंगस्टन जो है कांस्टेंट रहेगा, इसका साइज़ इंक्रीज करने के बिकॉज़ कंज्यूम नहीं हो रहा तो अलग से रील की ज़रूरत नहीं है। आप फिलर रॉड को अलग से कंज्यूम करने के लिए अलग से आप फीड करते जाओगे। This is inert gas cylinder. Power source है, पावर सोर्स आप one end of one end जो है आप uh, इसके साथ कनेक्ट करोगे, दूसरा एंड जो है आप जॉब के साथ कनेक्ट करो, करोगे। सर्किट कंप्लीट हो जाएगा एंड लोकलाइज मेल्टडाउन शुरू हो जाएगा, स्पार्क आर्क क्रिएट होगा एंड लोकलाइज मेल्टडाउन शुरू होगा एंड दस आपका वेल्डिंग कंप्लीट होगा। This is the job, this is a job जहाँ पे आप आ, आ, असली मशीन, जैसे हम लोग टी आई जी का असली मशीन ऐसा दिखाई देता है। And here comes the ending. आपको इलेक्ट्रिक रेसिस्टेंस Arc welding के लिए आपको कल आपको बाकी का टॉपिक बता दिया जाएगा। So here comes the end of the topic.